हेलो फ्रेंड्स, opelectronics में बस सौ दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। तो आज का जो टॉपिक है एलजी कंपनी का CRT TV यानी ट्वेंटी वन इंच का, सॉरी बीस इंच का। तो गाइड्स इसमें हो क्या आ रहा है, इसका देख सकते हैं आप लोग कि इसका हाफ स्क्रीन पिक्चर आ रहा है, फिर क्या हो रहा है ऊपर पिक्चर आ रहा है लेकिन रिटेस्ट लाइन भी आ रहा है और नीचे क्या हुआ है हाफ स्क्रीन पिक्चर है। तो चलिए इसको बैक कवर को खोल दिया और आप लोग सर्किट को देख सकते हैं, एलजी कंपनी का टीवी है। तो इस जो फॉल्ट आ रहे हैं इसको ही आज रिपेयरिंग करने वाला हूँ। तो आप लोग देखिए, ज़्यादातर क्या होता है कि हाफ स्क्रीन पिक्चर जो आते हैं वो होते हैं कि डायोड की ख़राब से होते हैं, यानी डायोड जो सप्लाई का डायोड वर्टिकल ऐसे के ख़राब होते हैं इसलिए ऐसा होता है। लेकिन इस कंडीशन में इस सर्किट पे कोई अलग ही प्रॉब्लम है, तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए तभी आप लोगों को जानकारी होगा। तो देखिए इसके लिए फर्स्ट टाइम जो काम करना पड़ेगा आप लोगों को 110 वोल्ट मास्टली एक बार चेक कर लेना है। और आप 110 वोल्ट कैसे चेक करेंगे, एस टी पे जो बी प्लस लिखा रहेगा उसमें देख लेना है। तो देखिए यहाँ पे 110 की जगह पे 112 वोल्ट आ रहे हैं, तो चलिए इतना वोल्ट आना सही है। तो फ्रेंड्स उसके बाद जाना है आपको जो वर्टिकल आईसी होते हैं, हर टीवी में वर्टिकल आईसी होता है। तो वर्टिकल आईसी में जाके दो वोल्टेज आपको इस कंडीशन में चेक करना पड़ेगा, यानी नेगेटिव वोल्टेज और पॉजिटिव वोल्टेज जो एस टी से आते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, तो 14 वोल्ट के आसपास आ रहा है यहाँ पे, तो इतना ही वोल्टेज आना चाहिए। देखिए एस टी से दो पिन आउट होता है, यानी वर्टिकल आईसी में जाते हैं नेगेटिव और पॉजिटिव वोल्टेज। देखिए एक और दो, इस दो जो पिन देख रहे हैं आप एस टी का, यहाँ से रेजिस्टेंस के थ्रू, यहाँ पे रेजिस्टेंस के थ्रू वोल्टेज जाते हैं वर्टिकल आईसी पे। तो रेजिस्टेंस के बाद डायोड रहता है, एक नेगेटिव डायोड और एक पॉजिटिव डायोड। यानी नेगेटिव डायोड से क्या होता है, नेगेटिव वोल्टेज आईसी को मिलता है वर्टिकल आईसी को, और पॉजिटिव डायोड से पॉजिटिव वोल्टेज वोल्टेज मिलता है। ओके, तो इस कंडीशन में यहाँ पे हो क्या आ रहा है, यहाँ पे देख लेते हैं कि माइनस वोल्ट भी सही है और प्लस वोल्ट भी सही है, यानी फोर्टीन वोल्ट, चौदह वोल्ट जो आ रहा है एस टी से निकल रहा है, तो दोनों वोल्टेज सही है, यानी नेगेटिव चौदह वोल्ट और पॉजिटिव चौदह वोल्ट, दोनों वोल्टेज सही है। अब आपको देखना ये है कि ये जो वोल्टेज निकल रहा है एस टी से, ये वोल्टेज वर्टिकल आईसी तक जा रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर वर्टिकल आईसी पे नहीं पहुंचेगा ये दो वोल्टेज में कोई भी वोल्टेज, तो ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो देख लीजिए यहाँ पे वर्टिकल आईसी पे आ जाइए और फर्स्ट टाइम मेजर कर लेता हूँ पॉजिटिव वोल्टेज।
ओके फ्रेंड्स, तो पॉजिटिव वोल्टेज चेक कर रहा हूँ एक नंबर पिन में, तो तेरह पॉइंट नाइन वोल्ट यानी चौदह वोल्ट आ रहा है। आप दो नंबर पिन में नेगेटिव वोल्टेज दिखेगा उतना ही चौदह वोल्ट के आसपास, लेकिन यहाँ पे देखिए नेगेटिव वोल्टेज जो दिख रहा है टू पॉइंट टू, वर्टिकल आईसी के टू नंबर पिन में टू पॉइंट टू वोल्टेज दिख रहा है। तो इतना कम क्यों दिख रहा है? क्योंकि यहाँ पे जो नेगेटिव वोल्टेज एस टी से निकल रहा है वही वोल्टेज यहाँ पे आएगा, यानी दस से चौदह तक वोल्टेज आना चाहिए यहाँ पे, लेकिन उसकी जगह पे माइनस टू वोल्टेज आ रहा है। ओके, और वोल्टेज क्या हो रहा है देखिए, डायोड के यहाँ पे जाते हैं तो वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रहा है। फिर से मेजर कर रहा हूँ, देखिए टू नंबर पिन में नेगेटिव वोल्टेज अभी देखिए कितना आ रहा है, एट वोल्टेज आ रहा है, यानी कुछ ठीक नहीं है इसका। कभी छः वोल्टेज आ रहा है देखिए, कभी जीरो हो रहा है। और देखिए स्क्रीन में लाइट हाफ स्क्रीन ही है अभी तक। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए दो नंबर पिन का, दो नंबर जो वर्टिकल पिन है उसको ओपन कर दिया, पीसीबी से अलग कर दिया डिसोल्डर करके। अब डिसोल्डर करने का मतलब क्या हुआ, अब आपको पता चल जाएगा आसानी से कि वर्टिकल आईसी जो है वो ख़राब है या फिर सप्लाई में और कुछ। तो देख लेते हैं, देखिए दो नंबर पिन को ओपन करके यहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज सही हो गया, यानी नेगेटिव चौदह वोल्ट यानी फोर्टीन वोल्टेज नेगेटिव सही आ रहा है। देखिए आप, ओके देख सकते हैं आप लोग, अभी सही हो गया क्योंकि दो नंबर पिन में ये वोल्टेज इनपुट होता है। तो उसको मैं ओपन करके रखा, आप देखिए उसको कनेक्ट कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे उसको पीसीबी से कनेक्ट कर रहा हूँ, टच कर रहा हूँ, देखिए मल्टीमीटर के कॉर्ड से टच कर रहा हूँ और टच करते ही कितना वोल्टेज रुक रहा है देखिए, पूरा वोल्टेज दबा दे रहा है, पूरा वोल्टेज ड्रॉप कर रहा है आईसी। ठीक है, आईसी का पिन जब पीसीबी से लगा रहा हूँ तब पूरा वोल्टेज को दबा रहा है यानी ड्रॉप कर रहा है, तीन वोल्टेज दो वोल्टेज तक दिख रहा है। और जब इसको छोड़ दे रहा हूँ यानी पीसीबी से अलग कर दे रहा हूँ इसको, देखिए अभी देखिए वोल्टेज सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स माइनस चौदह वोल्ट हो गया। ओके, तो इससे आप लोग क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं, इससे आप लोगों को यही अंदाज़ा हो, हो जाएगा कि यहाँ पे जो वर्टिकल आईसी है ये आईसी ख़राब हो चुकी हैं, इंटरनली कोई डैम्प हो चुकी है आईसी, इसीलिए ऐसा हो रहा है।
ফারাক্কাতে জীবন কোথায় ফারাক্কাতে?
तो इसके लिए क्या करेंगे, आईसी को खोल लेंगे पूरा। तो देखिए यहाँ पे डिसोल्डर कर लिया मैं, क्योंकि एक हाथ पे मोबाइल है कैमरा, और इसीलिए जो पूरा वीडियो आप लोगों को दिखा नहीं पा रहा हूँ, जस्ट मैं काम कर रहा हूँ और आप लोगों को दिखा रहा हूँ।
গান্ধীঘাট গেছি ওই গেলে ওই লম্বা রাস্তাটা দিয়ে
तो देखिए यहाँ पे जो वर्टिकल आईसी आप लोग दिख रहे हैं उसका जो पिन है उसको मैं डिसोल्डर कर लिया। अब वर्टिकल आईसी का नंबर आप लोग देख सकते हैं, नंबर कितना है।
ওইখানে তো বাজারটার ভিতরে ব্যাংক আছে এক্সচেঞ্জ অফিস আছে
ओके।
ওই ভিতরে বাজারটার ভিতরে ওটাই চলে গেল এবার।
তোমার ওই দিক থেকে কুয়াটার।
तो आठ चालीस तिरसठ नंबर है इस आईसी का। और इसकी जगह पे ये जो आईसी आप लोग देख रहे हैं, इस आईसी भी लगा सकते हैं आप।
সম্মান।
आठ चालीस पैंसठ नंबर है जे, तो इसको भी लगा सकते हैं आप लोग, या तो फिर सेम नंबर लगा दीजिए।
ওটা দিয়ে যা, ওর পাশ দিয়ে যা।
तो लगा था ये आईसी, ओके, तो उसकी जगह पे वो आईसी मैं लगाऊंगा।
নামবি আর উঠবি, দাদা বকবে। আয় তাড়াতাড়ি, কি করলি বিছনাটা ডোমের মতন সবকে এখন নামিয়ে ঝাড়তে হবে আমাকে। যে তখন ওই
तो फ्रेंड्स मैं लगा देता हूँ और देखिए यहाँ पे मैं फिटिंग कर दिया वो आईसी को यहाँ पे।
এবার আমি তো সাইকেল যে নয় আসবো অত দূর থেকে, কিন্তু
और आपको इसका जो स्क्रू है उसको टाइट करना है बहुत अच्छा से, ताकि ढील ना हो आईसी और बार बार ना कटे आईसी।
কমতে চাইলাম না।
अगर नाट स्क्रू ढील होगा तो बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं। तो देखिए आईसी को लगा दिया, वर्टिकल आईसी को, उसके बाद सोल्डर भी कर दिया। अब सोल्डर करने के बाद पहले क्या हो रहा था, वर्टिकल आईसी का दो नंबर पिन ओपन करके वोल्टेज माइनस वोल्टेज रुक रहा था, ठीक हो रहा था चौदह वोल्ट। और जब वोल्टेज दो नंबर पिन कनेक्ट था पीसीबी के साथ, तब वोल्टेज क्या हो रहा था, ड्रॉप हो रहा था। लेकिन उस आईसी को मैं खोल दिया। अभी इस जो नया आईसी लगाया और आईसी लगाने के बाद पूरा पिन इसका सोल्डर कर दिया मैं। और सोल्डर करने के बाद भी आप लोगों को मैं दिखाऊंगा वोल्टेज मेजर करके कि अभी यहाँ पे वोल्टेज कितना दिख रहा है। तो देखिए दो नंबर पिन में वोल्टेज मेजर कर रहा हूँ, नेगेटिव दस वोल्टेज दिख रहा है, ओके, जो वोल्टेज सही है।
লাইট জ্বলছে না, ঠিক করছে না, ঠিক করতে দে। চা খাবো তো সঞ্জীব।
तो यहाँ पे भी वोल्टेज देख लीजिए, फोर नंबर पिन में कितना वोल्टेज, माइनस थर्टीन वोल्टेज, यहाँ पे भी वोल्टेज सही है। ओके फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग नेगेटिव दस वोल्टेज अभी रुक रहा है, जो फास्ट टाइम क्या हो रहा था, ड्रॉप हो रहा था। तो अभी ले चलते हैं आप लोगों को टीवी के स्क्रीन पर और दिखाते हैं कि स्क्रीन में जो पिक्चर आ रहा है वो कैसा आ रहा है। तो देख सकते हैं आप लोग पिक्चर जो है बिल्कुल सही आ चुके हैं। पहले जो हाफ स्क्रीन आ रहा था, ऊपर रिटेक्स लाइन आ रहा था, वो सब जो प्रॉब्लम है सब कुछ सॉल्व हो गए हैं। जस्ट एक कंपोनेंट्स के लिए, वो है वर्टिकल आईसी। तो फ्रेंड्स चलिए अब आप लोगों को दिखाता हूँ वीडियो लगाकर कि इसको, इसका जो वीडियो है वो कैसा आ रहा है। तो देख सकते हैं आप लोग वीडियो भी बिल्कुल सही आ रहे हैं, इसका पिक्चर क्वालिटी। तो फ्रेंड्स बस आज के लिए इतना ही, देखते रहें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।